नमस्कार साथियों, Rajasthan institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत एवं अभिनंदन है। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक रहेगा सामाजिक अधिगम का सिद्धांत, जिसे हम प्रेक्षणीय अधिगम या फिर मॉडलिंग थ्योरी के नाम से जानते हैं। अब इनको हम प्रेक्षणीय सिद्धांत या मॉडलिंग थ्योरी क्यों कहते हैं, आज के वीडियो में हम इसकी संपूर्ण जो है व्याख्या करेंगे। और सामाजिक अधिगम का सिद्धांत जो है अल्बर्ट बांडुरा के द्वारा दिया गया था, उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में सिद्धांत दिया गया था। बाद में इसका नाम जो है बदल करके उन्नीस सौ छियासी में सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम का सिद्धांत रखा गया था। चलिए जानते हैं अल्बर्ट बांडुरा के सिद्धांत को। देखिए साथियों, <clears throat> इसे हम सामाजिक अधिगम का सिद्धांत कहते हैं। सामाजिक अधिगम, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत, इसको हम सामाजिक अधिगम सिद्धांत के नाम से जानते हैं। इसको हम प्रेक्षणीय अधिगम भी कह देते हैं, <clears throat> प्रेक्षणीय या फिर मॉडलिंग थ्योरी के नाम से भी इसको हम जानते हैं, मॉडलिंग थ्योरी। तो इस सिद्धांत के कई उपनाम हैं। इस सिद्धांत को हम प्रेक्षणीय सिद्धांत या फिर मॉडलिंग थ्योरी के नाम से यहाँ पर जानते हैं। तो ये यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इसको हम प्रेक्षणीय सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं या फिर इसको हम मॉडलिंग थ्योरी के नाम से भी हम जानते हैं। चलिए बात करता हूं मैं सामाजिक अधिगम सिद्धांत के बारे में। तो ये प्रेक्षणीय सिद्धांत जो है उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में ये दिया गया था अल्बर्ट बांडुरा के द्वारा। तो उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर ईस्वी में अल्बर्ट बांडुरा के द्वारा इस सिद्धांत को यहाँ पर दिया गया था, अल्बर्ट बांडुरा के द्वारा। ये आपको ध्यान रखना है। उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में अल्बर्ट बांडुरा ने जो है सामाजिक अधिगम का सिद्धांत यहाँ पर दिया था। अब यहाँ पर मैं बता देता हूँ अल्बर्ट बांडुरा का जो है कुछ परिचय आपको दे देता हूँ। अल्बर्ट बांडुरा का जन्म यहाँ पर 1925 में हुआ था। 1925 ईस्वी में कनाडा में इनका जन्म हुआ था। अल्बर्ट बांडुरा का जन्म कहाँ पर हुआ? कनाडा में हुआ और 1925 ईस्वी में हुआ था। लेकिन अल्बर्ट बांडुरा ने अमेरिका में रहते हुए अपना कार्य किया था। अल्बर्ट बांडुरा ने यहाँ पर अमेरिका में रहते हुए कार्य किया इस सिद्धांत पर। अब मैं वो भी आपको समझाऊंगा क्या क्या कार्य किया था। तो सबसे पहले आपको इसका परिचय दिया गया है, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत, जिसे हम प्रेक्षणीय अधिगम सिद्धांत, मॉडलिंग थ्योरी के नाम से जानते हैं। उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में सिद्धांत को दिया गया था अल्बर्ट बांडुरा के द्वारा। अल्बर्ट बांडुरा का जन्म 1925 ईस्वी में कनाडा में हुआ था और अमेरिका में रहते हुए उन्होंने इस सिद्धांत पर प्रयोग किए थे। अब मैं बात करूंगा इस सिद्धांत में उन्होंने क्या क्या प्रयोग किया।
देखिए साथियों, अल्बर्ट बांडुरा ने जो है तीन चीजों पर प्रयोग किया था। एक जॉकर पर प्रयोग किया था, एक गुड़िया पर प्रयोग किया था, जॉकर, गुड़िया, तीसरा यहाँ पर बच्चों की टेलीफिल्म, बच्चों की टेलीफिल्म। इन तीन चीजों पर जो है अल्बर्ट बांडुरा ने प्रयोग किया, जॉकर पर, गुड़िया पर और बच्चों की टेलीफिल्म। देखिए बच्चों की टेलीफिल्म क्या है, आजकल यूट्यूब पर भी आप देख रहे होंगे कि आपके घरों में जो बच्चे होते हैं, छोटे-छोटे जो, अ, अ, गुड्डे टाइप के जो बच्चे होते हैं, आपस में वो वार्तालाप करते हैं या फिर खेलते हुए दिखाते हैं। तो जो, जो है उनकी यहाँ पर, अ, टेलीफिल्म आपने देखी होगी, बच्चों को आपने देखा होगा मोबाइल में लगे रहते हैं, तो वो बच्चों की टेलीफिल्म भी देखते रहते हैं, जिनमें कहता रहता है कि ये उसने ये किया और वो किया, ऐसे उसमें आप देखोगे तो बच्चों की टेलीफिल्म आपको आसानी से जो है वहाँ पर दिख जाएगी। तो यूट्यूब पर आप सर्च करिए, बच्चों की टेलीफिल्म आपको दिख जाएगी कैसी होती है, जिसमें बच्चे जैसे पात्र होते हैं वो आपस में जो है यहाँ पर कोई भी जो है कहानी टाइप की या फिर वार्ता टाइप की या फिर कोई फिल्म टाइप की यहाँ पर जो है आपको स्टोरी उसमें मिल जाएगी। तो यहाँ पर तीन चीज़ों पर अल्बर्ट बांडुरा ने प्रयोग किया, जॉकर, गुड़िया और बच्चों की टेलीफिल्म पर जो है अल्बर्ट बांडुरा के द्वारा यहाँ पर प्रयोग किया गया था। अब देखिए साथियों, सामाजिक अधिगम सिद्धांत या प्रेक्षणीय अधिगम या मॉडलिंग थ्योरी जो है, इसमें जो है 1986 ईस्वी में जीन पियाजे से प्रेरित होकर अल्बर्ट बांडुरा ने इसका नाम बदल दिया था और इसका नाम रख दिया सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम का सिद्धांत। तो यहाँ पर यह आपको ध्यान रखना है, इस सिद्धांत को जो है 1986 में जो है जीन पियाजे से प्रेरित होकर अल्बर्ट बांडुरा ने इसका नाम रखा था सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम का सिद्धांत, क्योंकि जीन पियाजे ने ही संज्ञानात्मक विकास के बारे में बताया था, तो सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम का सिद्धांत भी यहाँ पर जीन पियाजे से प्रेरित होकर अल्बर्ट बांडुरा ने दिया था। तो सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत यहाँ पर <clears throat> अल्बर्ट बांडुरा ने जो है दिया था कब? 1986 में। ये आपसे पूछा जा सकता है, मतलब 1986 ईस्वी में इस सिद्धांत में जो है कुछ संशोधन किए थे और उस संशोधन में जो है इसका नाम बदला गया और इसका नाम रखा गया सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम का सिद्धांत। तो सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत, इस सिद्धांत का जो है नाम बदल करके जो है रखा गया था 1986 ईस्वी में। चलिए अब मैं बात करता हूं इस सिद्धांत को प्रेक्षणीय मॉडलिंग थ्योरी जो कहा गया था अल्बर्ट बांडुरा के द्वारा, क्यों कहा गया था उसके बारे में भी आपको मैं यहाँ पर समझा देता हूँ। तो दो शब्द यहाँ पर मैंने लिखे हैं, एक तो लिखा है प्रेक्षणीय अधिगम का सिद्धांत, इसको क्यों कहा जाता है प्रेक्षणीय अधिगम, दूसरा यहाँ पर मैंने लिखा है मॉडलिंग थ्योरी। अब इनके बारे में मैं आपको समझा देता हूँ क्यों कहा गया है इसको। इस सिद्धांत को दो उपनामों से जाना जाता है, प्रेक्षणीय अधिगम सिद्धांत या फिर इसको मॉडलिंग थ्योरी भी कह देते हैं। देखिए, प्रेक्षणीय का मतलब होता है यहाँ पर किसी चीज़ को या किसी दृश्य को देख करके उसके बारे में पता लगाना। मतलब यहाँ पर जो है प्रेक्षण के आधार पर कोई चीज़ का पता लगाया जाएगा, अर्थात बालक के व्यवहार का पता लगाने के लिए यहाँ पर प्रेक्षण किया जाएगा, उसके व्यवहार को देख करके पता लगाया जाएगा। मॉडलिंग का मतलब होता है बालक जो है किसी भी व्यक्ति को या फिर किसी भी पुरुष को अपना मॉडल मानता है और मॉडल मानकर मानकर ही उसके अनुरूप कार्य करने लगता है। तो यहाँ पर मॉडलिंग थ्योरी क्यों कहते हैं? क्योंकि बालक किसी व्यक्ति को अपना मॉडल मान लेता है और उसके व्यवहारों को ही खुद अपनाने लग जाता है। इस वजह से इस सिद्धांत का नाम है मॉडलिंग थ्योरी। ये सिद्धांत हमको क्या बताता है? मान्य गुणों को या मान्य व्यवहारों को हमको ग्रहण करना चाहिए, अमान्य व्यवहारों को छोड़ देना चाहिए। जो हमारे समाज में मान्य हैं उन्हीं चीज़ों को हमको ग्रहण करना चाहिए, बाकी जो अमान्य चीज़ें हैं उनको हमको छोड़ देना चाहिए। जैसे कि कोई व्यक्ति गुटखा खाता है तो ये समाज में अमान्य व्यवहार हो गया, इसका त्याग कर देना चाहिए। अच्छी चीज़ों को अपनाना चाहिए और बुरी चीज़ों का त्याग कर देना चाहिए। तो इस सिद्धांत से हमको क्या प्रेरणा मिलती है? मान्य गुणों को अपनाना चाहिए, मान्य गुणों को या मान्य व्यवहार को, मान्य व्यवहार को सिखाना व अमान्य व्यवहार को छोड़ना सिखाना, वह अमान्य व्यवहार को छोड़ना सिखाना। तो ये इस सिद्धांत का मेन मोटो है। मान्य व्यवहार को ग्रहण करना चाहिए और अमान्य जो चीज़ें हैं उनका त्याग कर देना चाहिए। तो ये सिद्धांत जो है आपको समझ में आ गया होगा। मतलब हमको जो हमारे समाज में जो चीज़ें मान्य हैं, जो मान्य व्यवहार हैं, उनको हमको ग्रहण करना चाहिए और अमान्य व्यवहार को छोड़ना सिखाना ही जो है यहाँ पर सामाजिक अधिगम होता है। तो मान्य व्यवहार को ग्रहण करना और अमान्य व्यवहार को छोड़ना सिखाना ही क्या कहलाता है? सामाजिक छोड़ना सिखाना ही सामाजिक अधिगम है। तो सामाजिक अधिगम क्यों कहते हैं? सामाजिक अधिगम का सिद्धांत ये आपको समझ में आ गया होगा। तो सामाजिक अधिगम का सिद्धांत इसलिए इसे कहा जाता है क्योंकि यहाँ पर जो है मान्य गुणों को ग्रहण करना और अमान्य गुणों को छोड़ना सिखाना ही सामाजिक अधिगम होता है। समाज में जो मान्य चीज़ें हैं उनको ग्रहण करना चाहिए और समाज जिनका त्याग करने की बोलता है तो आपको त्याग कर देना चाहिए। इसी सिद्धांत को इस वजह से हम सामाजिक अधिगम का सिद्धांत यहाँ पर कह देते हैं। अब देखिए सामाजिक अधिगम सिद्धांत जो है इसमें आपको तीन चीज़ों को ध्यान रखना होगा, वो मैं आपको लिख देता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर इसे अन्योन्य निर्धारता मॉडल भी हम कह देते हैं, इसी सिद्धांत में है ये अन्योन्य निर्धारता।
इसका मतलब क्या है यहाँ पर? तीन चीजें आपको यहाँ पर ध्यान रखनी होंगी इस, इसमें अन्योन्य निर्धारता मॉडल में। एक तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना होगा, एक संज्ञानात्मक मतलब व्यक्ति को ध्यान रखना होगा, एक व्यवहार को और एक सामाजिक यहाँ पर अधिगम को। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना होगा, फर्स्ट यहाँ पर होगा सामाजिक अधिगम, दूसरा यहाँ पर होगा संज्ञानात्मक। संज्ञानात्मक का मतलब यहाँ व्यक्ति से है, मतलब व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति। यहाँ पर है व्यवहार। तो ये अन्योन्य निर्धारता में तीन पॉइंट आपको, फर्स्ट यहाँ पर सामाजिक अधिगम, सेकंड संज्ञानात्मक, थर्ड यहाँ पर व्यवहार। ये एक दूसरे में जो है यहाँ पर एक दूसरे के बगैर ये संभव नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये ध्यान रखना है कि सामाजिक अधिगम के बिना जो है व्यक्ति संभव नहीं है, और व्यक्ति के बिना व्यवहार, और व्यवहार के बिना सामाजिक अधिगम, मतलब व्यवहार के बिना यहाँ पर कोई व्यक्ति संभव नहीं है, अर्थात व्यक्ति का, व्यक्ति के कारण ही यहाँ पर व्यवहार होगा, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये चीज़ें एक दूसरे से, एक दूसरे से यहाँ पर संबंधित हैं, इस वजह से सिद्धांत को हम अन्योन्य निर्धारता मॉडल भी कह देते हैं। तो यहाँ पर ये तीन शब्द जो हैं इसको हम बोल रहे हैं यहाँ पर अन्योन्य निर्धार्यता मॉडल, अन्योन्य निर्धार्यता मॉडल भी इसको हम बोल देंगे। तो ये तीन चीजें आपको ध्यान रखनी है सिद्धांत में, सामाजिक अधिगम, संज्ञानात्मक और व्यवहार, तीनों का आपस में संबंध होता है यहाँ पर। तो इसे सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत को आपको समझ में आ गया होगा। संज्ञानात्मक शब्द से यहाँ पर तीन व्यक्तियों, तीन चीजों को जोड़ा गया है, सामाजिक अधिगम, संज्ञानात्मक और व्यवहार। मतलब व्यक्ति मतलब समाज के साथ जो व्यवहार कर रहा है, तो संज्ञानात्मक मतलब यहाँ पर है व्यक्ति से रिलेटेड, मतलब व्यक्ति नहीं है तो समाज के साथ किसी भी प्रकार का व्यवहार नहीं होगा। और इन तीनों चीज़ों को आपस में क्या किया गया, क्या किया गया अल्बर्ट बांडुरा के द्वारा एक दूसरे से संबंधित किया गया है, एक दूसरे से जोड़ा गया है, इस वजह से इसको मॉडल बना दिया अन्योन्य निर्धारता मॉडल। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, संज्ञानात्मक का मतलब यहाँ पर व्यक्ति से है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा अन्योन्य निर्धारता का मतलब क्या है। साथियों अब मैं यहाँ पर बात करूंगा चार शब्दों के बारे में जो कि अल्बर्ट बांडुरा ने अपने सामाजिक अधिगम सिद्धांत में जो है दिए हैं। अब चार महत्वपूर्ण शब्द यहाँ पर दिए गए हैं एक बालक के व्यवहार को समझाने के लिए चार चीजों को यहाँ पर बताया गया है। फर्स्ट है यहाँ पर अवधान, ये चार बातें आपको ध्यान रखनी होंगी। सेकंड है यहाँ पर धारण, ये चार शब्द आपसे पूछे जा सकते हैं, धारण या स्मृति। ये चारों शब्द जो है अल्बर्ट बांडुरा ने दिए थे। पुनः प्रस्तुतिकरण, नेक्स्ट है यहाँ पर पुनर्बलन। ये चार शब्द आपसे पूछ लिए जाएं कभी भी, अवधान फर्स्ट पॉइंट, सेकंड यहाँ पर धारण या स्मृति, थर्ड यहाँ पर पुनः प्रस्तुतिकरण और पुनर्बलन। ये चारों शब्द यहाँ पर मैं बात करूंगा। अब क्या है इनका मतलब इस सिद्धांत में, सामाजिक अधिगम सिद्धांत में इन चारों शब्दों को मैंने क्यों लिखा है, इनका आपको बता देता हूँ। इस सिद्धांत को हमने मॉडलिंग थ्योरी भी कहा था, क्योंकि बालक इसमें किसी भी व्यक्ति को अपना मॉडल मान लेता है और उसके अनुरूप व्यवहार करने लगता है। अब देखिए, अवधान का मतलब होता है किसी भी व्यक्ति को बालक जो है अपना मॉडल समझेगा और उसको मॉडल मानकर ही जो है उसके अनुरूप कार्य करने लगेगा। तो मॉडल किसको मानेगा यहाँ पर, कोई भी व्यक्ति को मॉडल मानेगा और उसके अनुरूप क्या करेगा यहाँ पर, व्यवहार करेगा। तो ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। तो तीनों बातों को ध्यान रखना है। बालक किसी भी व्यक्ति को मॉडल समझेगा और मॉडल समझ करके उसके अनुरूप यहाँ पर व्यवहार करेगा, ये अवधान का मतलब होता है। दूसरा शब्द दिया था यहाँ पर अल्बर्ट बांडुरा ने, धारण या स्मृति। अब धारण या स्मृति का मतलब क्या है, देखिए, बालक ने जिस व्यक्ति को अपना मॉडल समझा था उस मॉडल मतलब उस व्यक्ति को अर्थात उस मॉडल को अपने दिमाग में, मतलब उसके व्यवहार को अपने मस्तिष्क में जो है धारण कर लेता है। उसके व्यवहार को क्या कर लेता है, धारण कर लेता है या स्मृति में रखता है, धारण कर लेता है या फिर अपनी स्मृति में रखता है। तो ये बात यहाँ पर ध्यान रखनी है। धारण या स्मृति का मतलब क्या है यहाँ पर, देखिए, धारण या स्मृति का मतलब है बालक ने जिस व्यक्ति को अपना मॉडल समझा है उस मॉडल के व्यवहार को बालक जो है धारण कर लेता है अपने मस्तिष्क में, अर्थात उसको याद रख लेता है, उसको एकदम छाप लेता है अपने मस्तिष्क में, मतलब इस व्यक्ति का व्यवहार ऐसा है और उसके अनुरूप ही बालक फिर कार्य करने लगेगा। तो धारण स्मृति का मतलब समझ में आ गया होगा। तीसरा शब्द अल्बर्ट बांडुरा ने काम में लिया था, पुनः प्रस्तुतिकरण। इसका मतलब होता है कोई भी चीज जो बालक ने देखी उसको वैसा की वैसा, वैसा की वैसा पुनः प्रस्तुत कर दिया, वैसा की वैसा क्या कर दिया, प्रस्तुत कर दिया, वैसा की वैसा उसको पुनः प्रस्तुत कर दिया। तो ये पुनः प्रस्तुतिकरण का मतलब आप जो बालक ने जो चीज़ सीखी उसको वैसा की वैसा बालक ने प्रदर्शित कर दिया, तो उसको बोलेंगे हम पुनः प्रस्तुतिकरण। और लास्ट बचता है यहाँ पर पुनर्बलन। इसका मतलब होता है बालक ने जो चीज़ वैसी की वैसी सीखी उस चीज़ की वजह से बालक को क्या मिला, मोटिवेशन मिला, अर्थात पुनर्बलन मिला, रीइंफोर्समेंट मिला। तो पुनर्बलन इस पुनः प्रस्तुतिकरण के कारण क्या मिलेगा बालक को, इस पुनः प्रस्तुतिकरण के कारण बालक को जो है यहाँ पर पुनर्बलन मिल रहा है। तो पुनः प्रस्तुतिकरण क्या कर रहा है यहाँ पर, पुनः प्रस्तुतिकरण से पुनर्बलन यहाँ पर बालक को मिलता है।
पुनः प्रस्तुतिकरण से पुनर्बलन यहाँ पर मिल रहा है और उस पुनर्बलन की वजह से ही बालक यहाँ पर कार्य करता है। तो ये चार पॉइंट आपको ध्यान रखने हैं जो कि अल्बर्ट बांडुरा के सिद्धांत में चार शब्द आते हैं यहाँ पर, अवधान, धारण या स्मृति, पुनः प्रस्तुतिकरण और पुनर्बलन। ये आपको क्रम से याद रखने हैं कि फर्स्ट यहाँ पर अवधान होगा। अवधान का मतलब किसी भी व्यक्ति को बालक, किसी भी व्यक्ति को बालक अपना मॉडल समझेगा और मॉडल के अनुरूप व्यवहार करेगा। धारण स्मृति का मतलब उस मॉडल को जो है अपने मस्तिष्क में वो याद रखेगा, मतलब धारण कर लेगा, धारण या स्मृति। तीसरा है यहाँ पर पुनः प्रस्तुतिकरण, उससे जो चीज उसने सीखी है उसको वैसा की वैसा प्रस्तुत कर देगा बालक। तीसरा आएगा यहाँ पर पुनः प्रस्तुतिकरण। और चौथा है उस पुनः प्रस्तुतिकरण के कारण बालक को क्या मिला, पुनर्बलन मिला, अर्थात री रीइंफोर्समेंट मिला और उसकी वजह से बालक ने जो है कार्य करना प्रारंभ किया। तो ये चारों चीज एक दूसरे से रिलेटेड है, ध्यान रखना। सबसे पहले अवधान आता है, फिर धारण स्मृति, पुनः प्रस्तुतिकरण और पुनर्बलन। ये चारों चीजें जो है आपको यहाँ पर अपने मस्तिष्क में याद कर लेनी है। तो साथ ही आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं। देखिए साथियों, एक पॉइंट और आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख देता हूं। अल्बर्ट बांडुरा को अल्बर्ट बांडुरा को प्रेरकीय अधिगम सिद्धांत, प्रेरकीय अधिगम सिद्धांत का जनक कहा जाता है या जनक मानते हैं। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, कई बार एग्जाम्स में ये पूछ लिया जाता है कि प्रेरकीय अधिगम सिद्धांत का जनक किसे कहा जाता है। अल्बर्ट बांडुरा को ही प्रेरकीय अधिगम सिद्धांत का जनक हम यहाँ पर कह देते हैं। ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर याद रखना है। अब इस सिद्धांत के कुछ यहाँ पर जो है उपयोग हैं वो मैं आपको लिख देता हूँ। तो अल्बर्ट बांडुरा का जो सिद्धांत है उसके कुछ महत्वपूर्ण उपयोग हैं जो आपसे यहाँ पर पूछे जा सकते हैं। यह सिद्धांत जो है मान्य गुणों को ग्रहण करने पर बल देता है। मान्य गुणों को ग्रहण करने पर बल देता है।
मान्य गुणों को ग्रहण करने पर यह सिद्धांत क्या देता है? बल देता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। जो हमारे समाज में मान्य जो चीज़ें हैं उनको हमको ग्रहण करना चाहिए, जो मान्य व्यवहार हैं उनको ही हमको ग्रहण करना चाहिए, अमान्य व्यवहारों को यहाँ पर त्याग देना चाहिए। यह सिद्धांत अभिभावक और शिक्षकों के लिए उपयोगी है। अभिभावक एवं शिक्षकों के लिए उपयोगी है, क्योंकि अभिभावकों को समाज में रहना होता है और शिक्षकों को जो है बच्चों को समाज में जो है अच्छा मॉडल बनाना है, इसलिए जो है ये शिक्षक और अभिभावकों के लिए ये सिद्धांत जो है ज़्यादा उपयोगी माना जाता है। थर्ड पॉइंट यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर लिखना है, प्रेक्षणीय व्यवहार के महत्व को ये सिद्धांत स्पष्ट करता है। प्रेक्षणीय प्रेक्षणीय व्यवहार के महत्व को स्पष्ट करता है। तो ये सिद्धांत जो है आपको ध्यान रखना है। प्रेक्षणीय व्यवहार के महत्व को, अर्थात किसी भी चीज़ को देख करके हमको सीखना चाहिए, प्रेक्षण करके सीखने पर बल देता है। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो प्रेक्षणीय व्यवहार के महत्व को ये सिद्धांत हमको यहाँ पर स्पष्ट करता है। तो ये बात भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। लास्ट पॉइंट यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, यह सिद्धांत आदर्श व्यवहारों के लिए प्रेरित करता है। यह सिद्धांत आदर्श यह सिद्धांत आदर्श व्यवहारों के लिए यहाँ पर प्रेरित करता है। यह आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर चार उपयोग मैंने अल्बर्ट बांडुरा के सिद्धांत के लिखे हैं। यह मान्य गुणों को सीखने पर बल देता है, ग्रहण करने पर बल देता है। अभिभावक और शिक्षकों के लिए सिद्धांत जो है बहुत ज़्यादा यहाँ पर उपयोगी है। प्रेक्षणीय व्यवहार के महत्व को ये सिद्धांत जो है स्पष्ट करता है और आदर्श व्यवहार व्यवहारों के लिए ये जो है प्रेरित करता है कि किसी भी व्यक्ति को आइडियल जो बिहेवियर होते हैं उनको ही अपनाना चाहिए, जो समाज में आदर्श व्यवहार होते हैं उनको अपनाना चाहिए।
ये बात जो है इस सिद्धांत में बताई गई है। तो अल्बर्ट बांडुरा का सिद्धांत जो है सामाजिक अधिगम का सिद्धांत कहा जाता है, प्रेक्षणीय अधिगम का सिद्धांत मॉडलिंग थ्योरी के नाम से जाना जाता है। उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में सिद्धांत दिया गया था। उन्नीस सौ छियासी में इसमें कुछ संशोधन किया गया। जीन पियाजे से प्रभावित होकर अल, अल्बर्ट बांडुरा ने इस सिद्धांत का नाम बदल दिया संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत, संज्ञानात्मक सामाजिक अधिगम सिद्धांत, मतलब सामाजिक संज्ञानात्मक अधिगम सिद्धांत इसका नाम रखा गया। अर्थात जो है संज्ञानात्मक शब्द जो है जीन पियाजे ने काम में लिया था, उसी से प्रभावित हुए थे अल्बर्ट बांडुरा, इस वजह से इसमें संज्ञानात्मक शब्द भी इस सिद्धांत में जोड़ दिया गया। प्रेक्षण का मतलब होता है किसी भी चीज को देख करके काम करना, प्रेक्षणीय सिद्धांत भी इसको कहते हैं। मॉडलिंग थ्योरी क्यों कहते हैं? क्योंकि बालक किसी भी व्यक्ति को इसमें अपना मॉडल समझता है और उसके अनुरूप कार्य करने लगता है। तीन चीजें मैंने इसमें बताई आपको, सामाजिक अधिगम, उसके बाद संज्ञानात्मक और व्यवहार, तीनों का आपस में रिलेशन यहाँ पर होता है, जिसे अन्योन्य निर्धारित मॉडल मैंने कहा है। यहाँ पर अल्बर्ट बांडुरा ने चार शब्द दिए थे। अवधान, अवधान का मतलब किसी भी व्यक्ति को अपना मॉडल समझना। धारण या स्मृति का मतलब उस मॉडल के व्यवहार को अपने मस्तिष्क में धारण कर लेना, याद रख लेना, उसको अपनी स्मृति में रखना। तीसरा था पुनः प्रस्तुतिकरण, इसका मतलब था कि जो सीखा गया व्यवहार है उसको वैसा कि वैसा पुनः प्रकट कर देना, उसको पुनः प्रस्तुतिकरण कहा। और इस पुनः प्रस्तुतिकरण के कारण ही बालक को क्या मिला, पुनर्बलन, अर्थात जो है यहाँ पर रीइंफोर्समेंट मिला और बालक ने जो है यहाँ पर सामाजिक अधिगम किया। तो अधिगम करने के लिए बालक में चार चीजें यहाँ पर बताई गई, अवधान, दूसरा यहाँ पर धारण या स्मृति, तीसरा पुनः प्रस्तुतिकरण, चौथा यहाँ पर जो है पुनर्बलन। ये चारों आपको जो है क्रम से है याद रखने होंगे। तो ये आपका खत्म हो जाता है अल्बर्ट बांडुरा का सिद्धांत। तो चलिए साथियों, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Rajasthan institute app को डाउनलोड करें। वहाँ से आप जो है lab assistant के लिए कोर्स परचेज कर सकते हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।